वेल्कम आवर यूटूब चैनल जी अस्पी तांसू बीहार प्रदान सिचक के लिए अती महत्पुन प्रस्णों को देखने वाले हैं इस वीडियो में इसमें सारे के सारे प्रस्ण बहुती सलेक्टेर दिये गए हैं जो आपके एकजाम में आने की पुरी संभाब ना है इसलिए वीडियो को लास तक जवर देखें स्टार्ट करने से पहले आप लोगों से एकी रिक्वेस्ट है पिलिज वीडियो को लाइक और किसी भी एक ग्रूप में सेर जरूर कर दिजेगा चलिए शुरू करते हैं और आप लोग भी सोचिएगा अपना अंसर क्या हो सकता है अगला प्रस्ण है नावीखे बिखंडर में क्या पढ़ियो किया जाता है नावीखे बिखंडर में पढ़ियो किया जाता है नूट्रोन ऑप्शन मिर A अगला प्रस्ण है द्रव अवस्था में पाया जाने वाला धातु है पाड़ा जबकि अधातु में ब्रोमिन हो जाएगा अगला प्रस्ण है आदिसरासी कौन नहीं है तो संबेग जो की सदिसरासी है अगला प्रस्ण है इन में से कौन सदिसरासी नहीं है सदिसरासी नहीं है उर्जा उर्जा जो की अधिसरासी है जबकि बल वेक तोरन विस्थापन यह सभी सदिसरासी के उधारन है अगला प्रस्ण है सुक्स बड़फ क्या है सुक्स बड़फ है ठोस कारवन डायोकसाइड अगला प्रस्ण है इलोक्टोन की खोज किस ने की थी इलोक्टोन की खोज की थी जेजे थॉमसन ने अगला प्रस्ण है प्रोटोन की खोज किस ने की थी प्रोटोन की खोज की थी गोलिष्टिन ने अगला प्रस्ण है निटोन की खोज किसके द्वड़ा की गई निटोन की खोज की गई थी चेडविक के द्वड़ा अगला प्रस्ण है पर्मानू के नाभिक की खोज किसने की थी पर्मानु के नाभिक की खोज की थी रदर फोडने अगला प्रस्न है पर्मानु के नाभिक में उपस्तित होता है पर्मानु के नाभिक में उपस्तित होता है प्रोटन तथा नीट्रोन अगला प्रस्न है मार्स गैस कहलाता है मिथेन अगला प्रस्ण है नॉबल गैस कहलाता है हिलियम अगला है सबसे हलकी धातु क्या है सबसे हलकी धातु है लिथियम अगला प्रस्ण देखते हैं सबसे भारी धातु क्या है सबसे भारी धातु है ओस्मियम अगला प्रस्ण है सबसे कठोर धातु क्या है सबसे कठोर धातु है platinum अगला प्रस्ण देखते हैं सबसे कठोर पदार्थ क्या है सबसे कठोर पदार्थ होता है हीरा अगला प्रस्ण है सबसे अधिक प्रत्यात धातु कौन है important प्रस्ण है सबसे अधिक प्रत्यास धातु है still अगला है वाई यान के टैरो में कौन सी गैस भड़ी जाती है वाई यान के टैरो में भड़ी जाती है हिलियम गैस अगला प्रस्न देखते हैं हसाने वाली गैस कौन है हसाने वाली गैस है नैटस ओकसाइड अगला प्रस्न है भारी जल का राशानिक नाम क्या है भारी जल का अगला प्रस्म देखते हैं क्रितिम वर्षा के लिए इसका पड़ियो किया जाता है क्रितिम वर्षा के लिए पड़ियो किया जाता है सिल्वर आयोडाइट का अगला है 18 केरेट सोने में सुद सोने का परसेंट मात्रा केतनी होती है 18 केरेट सोने में सू सोने की मात्रा होती है 75 परसेंट अगला प्रस्ण देखते हैं कच्छे फलों को पकाने के लिए किसका पड़ियो किया जाता है एसी टलिन का अगला प्रस्ण है पारा कमुक आयक्स क्या है पारा कमुक आयक्स है सिने बार अगला प्रस्ण है ब्राव का द्रवनांग कितना होता है ब्राव का द्रवनांग होता है 0 डिगरी सेल्सियस अगला प्रस्ण है रियक्टर में नियंतक छड़ के रूप में इसका परियोग होता है important प्रस्न है reactor में नियंतक छड के रूप में पडियोग होता है cadmium का अगला प्रस्न है धोनी तरंगे की दिशा में गवन करती है धोनी तरंगे गवन करती है लमवथ option number C अगला प्रस्न देखते है मानुस कौन तरंगे नहीं सुन सकता है मानुस नहीं सुन सकता है प्रासप प्रंगे अगला प्रस्ण देखते है मानब नेत्र की अर्ष्पर्दर्शन की नियुम्तम दूरी कितनी होती है मानब नेत्र की अर्ष्पर्दर्शन की नियुम्तम दूरी होती है 25 सेंटी मीटर अगला प्रस्ण है गोवर गैस से प्राप्थ होने वाली गैस क्या है गोवर गैस से प्राप्थ होने वाली गैस है मिथेन अगला प्रस्ण देखते हैं बायो गैस का महत्पुन घटक क्या है बायो गैस का महत्पुन घटक है मिथेन अगला है सोडा वाटर बनाने के लिए इसका पड़ियो किया जाता है इंपोर्टन प्रस्ण है सोडा वाटर बनाने के लिए पड़ियो किया जाता है CO2 का अगला प्रस्ण है लोहे का सबसे सुर्थम रूप कौन सा है लोहे का सबसे सुर्तम रूप है पिटवा लोहा ओप्शन नमर ए अगला प्रस्ण है बेव कुफो का सोना किसे कहा जाता है आरेन पायरेट्स को अगला प्रस्ण है लपीजी के गंद को पाचानने के रिए उसमें क्या मिलाया जाता है अगला प्रस्ण है सबसे हलका तत्व है हड़े पत्यदार सबजी में अगला प्रस्ण है कांसा किसका मिस्रधातु है कांसा मिस्रधातु है तामबा तथा टींका अगला प्रस्ण देखते है रेफीजेटर में जल को ठंडा करने के लिए किस गैस का पर्योग किया जाता है रेफीजेटर में जल को ठंडा करने के लिए पर्योग किया जाता है अमोनिया गैस का अगला प्रस्न है, आसुरू गैस कलाता है, कलोडो, एसिटोन ऊफिनोन आगला प्रस्न है, रेफीजेटर में एक समान ताब को बनाये रखता है, थर्मो स्टेट अगला अंतीम प्रस्न है, अंडे का आवरन किसका बना होता है? अंडे का आवरन बना होता है केल्सियम कार्बोनेट का